जहां एक तरफ भारतीय डोमेस्टिक के खिलाड़ी डेब्यू कर रहे हैं International cricket में, बहुत शानदार परफॉर्मेंस कर रहे हैं। जिस तरीके से हमने सरफराज खान का डेब्यू देखा, हमने आकाशदीप का डेब्यू देखा, हमने रजत पाटीदार का भी डेब्यू देखा, थोड़ा निराश किया, लेकिन उनके अलावा अगर हम बात करें ध्रुव जुरैल की बात कर लें या फिर हम देवदत्त की बात बात कर लें, जिस तरीके से परफॉर्मेंस रहा, डोमेस्टिक से आए और International में अपनी छाप छोड़ दी। लेकिन एक तरफ एक ऐसे खिलाड़ी हैं जिनका International में पहले ही डेब्यू हो गया, International में बहुत सारे मुकाबले खेले, लेकिन जब वो डोमेस्टिक में गए तो डोमेस्टिक में बेहद ही शर्मनाक परफॉर्मेंस रहा और अपने स्टेट का रणजी में नाक कटवा दिया।
बिल्कुल, जिस तरीके से दिव्यांशु हम बात करें डोमेस्टिक से जितने खिलाड़ी अभी निकल कर आए, सरफराज खान, ध्रुव जुरेल, जो अच्छा अच्छा परफॉर्मेंस उन्होंने जो इंटरनेशनल डेब्यू होता है, जैसे इंडिया के लिए डेब्यू किया, अच्छी परफॉर्मेंस सबने दी। वहीं एक खिलाड़ी है जो अच्छा खेल रहे थे, इंटरनेशनल में उन्हें मुकाबले मिल रहे थे, वर्ल्ड कप में अच्छी परफॉर्मेंस रही, लेकिन अब जो है कहीं ना कहीं एक बहुत ही बुरे फॉर्म के फेज से गुजर रहे हैं। और हम बात कर रहे हैं Shreyas Iyer की। जी हाँ, Shreyas Iyer जो कि स्पिन के बेहतरीन खिलाड़ी में से एक है, कहीं ना कहीं इंडियन इंडिया इंग्लैंड सीरीज जो चल रही थी उसमें भी उन्हें मौका दिया गया था, उसमें भी दो मुकाबलों में कहीं ना कहीं वो नाकाम रहे, जिसके चलते team india से ड्रॉप कर दिया गया।
बिल्कुल।
उसके बाद domestic cricket खेलने गए तो उसमें भी जो है अभी सेमीफाइनल और फाइनल के मुकाबले रहे, उसमें भी पूरी तरीके से फ्लॉप रहे अपनी टीम के लिए।
बिल्कुल ऋषभ, और टीम ने बहुत बैक किया है Shreyas Iyer को। अगर हम बात करें इंडिया इंग्लैंड टेस्ट सीरीज से पहले साउथ अफ्रीका सीरीज का हिस्सा थे वो, वहां पे भी बल्लेबाजी कर रहे थे, उतना अच्छा परफॉर्म नहीं किया, दोनों मुकाबले खेले, अच्छा परफॉर्म नहीं किया।
बिल्कुल, दोनों मुकाबले खेले।
सेलेक्टर्स ने सलाह दी कि आप जाइए डोमेस्टिक खेलिए, डोमेस्टिक गए, वहां पर भी डोमेस्टिक में अच्छा परफॉर्मेंस नहीं रहा, 48 रन की पारी खेली, लेकिन उसके बावजूद सेलेक्टर्स ने भरोसा दिखाया और दोबारा से इंडिया इंग्लैंड टेस्ट सीरीज का हिस्सा बनाया। लेकिन यहाँ पर आके फिर से Flop Show जारी, यहाँ तो गनीमत थी, लेकिन जब दोबारा डोमेस्टिक में गए, डोमेस्टिक में जहां ranji trophy चल रही है, सेमीफाइनल में शर्मनाक परफॉर्मेंस, और अब जहां पर उनकी स्टेट mumbai final में पहुंच गई, इतना शर्मनाक परफॉर्मेंस, कहीं ना कहीं जिस तरीके के खिलाड़ी हैं इस तरीके का परफॉर्मेंस एक्सपेक्टेड नहीं था।
और कहीं ना कहीं जो खराब फॉर्म उनकी रही थी साउथ अफ्रीका दौरे पर, वहां पे समझ आता है कि पिच में जो है अतिरिक्त बाउंस होता है, कहीं ना कहीं पिच बहुत अनप्रिडिक्टेबल कही जाती है दक्षिण अफ्रीका की, हमेशा से जो है सबसे कठिन परिस्थिति होती है साउथ अफ्रीका की।
बिल्कुल ओवरसीज मुकाबला है, बिल्कुल।
लेकिन इसी के चलते जो है बैक किया, उन्होंने कहा कि हमारा एक्सपीरियंस खिलाड़ी है, स्पिन के बहुत मंझे हुए खिलाड़ी है Shreyas Iyer, टॉप के बैट्समैन में आते हैं, इंडिया में स्पिन बेहतर खेलते हैं, तो इसी के चलते इंडिया में ये सीरीज खेली जा रही थी पांच मुकाबले, उसका उसमें उनका नाम आया था, उनको मौका दिया गया था, लेकिन वहां पर भी आप जो है पूरी तरीके से Fail रहे। जो आपकी मेन स्ट्रेंथ है स्पिन खेलना, आप उस मैदान पर भी अगर, उस पिच पर भी अगर आप परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं तो फिर और किस बुनियाद पर आपको टीम जो है बैक करेगी। अगर हम उनके पिछले कुछ इनिंग्स के आंकड़ों पर नजर डालेंगे, क्या उनका स्कोर रहा है, तो एक बार स्क्रीन पर नजर डालते हैं उनके आंकड़ों पर।
बिल्कुल, Shreyas Iyer की लास्ट तेरह इनिंग अगर हम देखेंगे International cricket में तो आप देख सकते हैं चार रन, बारह रन, शून्य, छब्बीस, शून्य, इकतीस छः शून्य चार पैंतीस तेरह सत्ताईस उनतीस, ये जो पहले वाला तेरह इनिंग है वो International cricket का है, जिसमें तीन शून्य है और एक भी हाफ सेंचुरी आपको पिछले तेरह इनिंग में नजर नहीं आएगी।
बिल्कुल, एक भी हाफ सेंचुरी ना आना तेरह इनिंग्स में मुझे लगता है यही अपने आप में दर्शाता है कि किस तरह से Shreyas Iyer की जो है एक बहुत ही बुरी फॉर्म जो है उससे वो जूझ रहे हैं।
बिल्कुल।
और रणजी की बात करें तो ये 48 रन जो आए थे उनके बल्ले से, उसके बाद सेमीफाइनल जो उन्होंने तमिलनाडु के खिलाफ खेला था उसमें तीन रन जो है, सिर्फ तीन रन पर वो आउट हो गए थे। हालांकि उनकी जो टीम है एक इनिंग और सत्तर रन के चलते जीत गई थी, क्योंकि उसमें जो है लोअर ऑर्डर कंट्रीब्यूशन काफी आया था।
बिल्कुल।
तुषार देशपांडे जो उनके गेंदबाज है उन्होंने सेंचुरी लगाई थी, शार्दुल ठाकुर शार्दुल ठाकुर ने अच्छी पारी खेली थी। और ये सात रन जो आप देख रहे हैं, जो ये अभी फाइनल चल रहा है मुंबई के और विदर्भ के बीच, उसमें जो है पहली इनिंग का उनका ये स्कोर है सात रन। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है एक बहुत ही बुरे फेज से गुजर रहे हैं Shreyas Iyer.
बिल्कुल।
और जिस तरीके से बार बार बोला जा रहा था अब रणजी खेलिए, हालांकि उन्होंने रणजी में भी हाथ आजमा लिया, ऐसा नहीं है कि रणजी से भाग रहे हैं, रणजी के मुकाबले वो खेल रहे हैं, लेकिन तब भी जो है अब उनकी परफॉर्मेंस खराब ही होती जा रही है।
बिल्कुल, जिस तरीके से उनका परफॉर्मेंस रहा, मतलब एक्सपेक्टेड नहीं था कि आप खेल रहे हैं, फाइनल में आपकी टीम पहुंच गई और उसके बावजूद भी इस तरीके का परफॉर्मेंस, अगर कोई डोमेस्टिक का खिलाड़ी हो जिसका डेब्यू ना हुआ हो अभी तक International cricket में, जिसको बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस ना हो, तो समझ में आता है।
बिल्कुल।
Shreyas Iyer बहुत ज़्यादा मौके मिले हैं, बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस, अभी आप हाल ही में खेल के आ रहे हैं, इंडिया इंग्लैंड टेस्ट सीरीज़ का हिस्सा रहे थे, दो मुकाबलों में आप खेले, उससे पहले आप साउथ अफ्रीका गए थे और उसके बाद मतलब इंटरनेशनल खिलाड़ियों के आगे आपने बल्लेबाजी की है और उसके बाद आप आते हैं डोमेस्टिक में आउट हो जाते हैं और इतना मतलब शर्मनाक पर रन, तीन रन सात रन, मतलब बहुत बहुत निम्न स्कोर है अगर हम बात करें domestic cricket में एक International खिलाड़ी का जिसका डेब्यू हो चुका है।
बिल्कुल। बिल्कुल। और बिल्कुल दिव्यांशु, और जैसे हम बार बार बात कर रहे थे ईशान किशन के बारे में, वो वो तो domestic cricket ही नहीं खेल रहे हैं।
बिल्कुल।
D Y Patil T twenty cup जो है महाराष्ट्र में उन्होंने वो खेला था, उसमें भी वो पहले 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 और दूसरे मुकाबले में नाकाम रहे थे।
बिल्कुल।
तो उनके लिए जैसे हम बात कर रहे थे कि आईपीएल ही एकमात्र अब जो है उनके लिए करियर सेविंग वो ऑप्शन रह गया कि अगर वहाँ परफॉर्म नहीं करते तो मुझे नहीं लगता कि करियर में आगे उनको फिर बार बार मौके और ज़्यादा दिए जाएंगे।
बिल्कुल।
वैसे ही हाल मुझे लगता है Shreyas Iyer का हो गया है, रणजी में काफ़ी हाथ आजमा लिया, International में आपको मौके मिल गए, तो कहीं ना कहीं आईपीएल भी उनके लिए बहुत एक बड़ा मौका होने वाला है। यहाँ अगर वो परफॉर्म नहीं करते हैं तो मुझे लगता है उनकी करियर की गाड़ी जो है उस पर थोड़ा एक ब्रेक लग सकता है।
बिल्कुल, कहीं ना कहीं उनके करियर का दी एंड हो सकता है।
बिल्कुल, बाकी आपकी क्या राय है Shreyas Iyer की इस परफॉर्मेंस पर, आप कमेंट सेक्शन में अपनी राय बता सकते हैं और साथ ही साथ toofan sports को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।